नमस्कार, welcome to Exserviceman India YouTube channel. आज का इस वीडियो में जो इम्पोर्टेंट जानकारी आपको मिलने वाला है वो इस प्रकार है। COVID-19 का जो क्राइसिस आप दिन भर देख रहे हैं, सुन रहे हैं, जान रहे हैं, इससे आपको ये ज़रूर लग रहा होगा कि अगर हमें या हमारा परिवार वालों का भगवान ना करे कोविड पॉजिटिव आ गया तो हम क्या करेंगे, कहाँ जाएंगे, कैसे ट्रीटमेंट होगा। देखिए, इस पर गवर्नमेंट का तरफ से टाइम टू टाइम गाइडलाइंस निकालता रहता है और हम अपना चैनल में आपको सूचित करते रहते हैं। आज का इस वीडियो में जो चीज़ आपको सूचित करेंगे वो है कि कोविड पॉजिटिव होने पर आप घर रह के ट्रीटमेंट करवा सकते हैं और उसका जो पैसा है वो फुल्ली आपका रीइंबर्स हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि मान लीजिए आपको सर्दी, जुकाम, खांसी, फीवर इस तरह का कोई ना कोई सिम्टम्स आया होगा और आप डॉक्टर के पास गए और डॉक्टर ने आपसे ये कहा कि आपको COVID-19 का टेस्ट कराना है। आप जानते हैं COVID-19 का जो टेस्ट होता है उसे RT-PCR कहा जाता है। जैसे शुगर का टेस्ट को फास्टिंग PP कहा जाता है, ऐसे ही COVID-19 का जो टेस्ट होता है, डायग्नोस्टिक होता है, उसे कहा जाता है RT-PCR। अगर आपका RT-PCR positive आ गया, चाहे आप किसी भी जगह से ये टेस्ट कराए, कोई भी government empanelled hospital, non empanelled hospital, service hospital, medical college, कहीं से भी आप टेस्ट कराते हैं और आपका जो क्लिनिकल डायग्नोसिस होता है, आपका जो सिम्टम्स का बेसिस पे डॉक्टर डायग्नोसिस करते हैं और डॉक्टर आपको होम आइसोलेशन सजेस्ट करते हैं, तो आप होम आइसोलेशन ले सकते हैं, यानी कि आप घर रह करके ट्रीटमेंट करा सकते हैं। पर कैसे कराएंगे? देखिए, बहुत सारे nursing home and private hospitals है जो कि कुछ nominal charges based on the city you are living and the category of hospital, ये चार्जेस 5000 से लेकर के 50,000 तक का हो सकता है। जो भी चार्जेस आप पे करेंगे वो सारे चार्जेस जो है आपको रीइंबर्स हो जाएगा, यानी कि जितना पैसा आप पेमेंट करेंगे वो पैसा आपको ECHS से वापस मिल जाएगा। पर किन किन सर्विस के लिए वो पैसा ऑथराइज है? देखिए, होम आइसोलेशन का जो पैकेज होगा उस पैकेज में ये सारे चीज़ इंक्लूड हो सकता है, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। नंबर वन क्या, visit of doctors at home twice in a week, हफ्ता में दो बार डॉक्टर आपका घर में आके देख के जा सकता है। Monitoring of temperature, pulse, SpO2, BP, यानी कि आपका फीवर कितना है, आपका पल्स रेट कितना है, आपका ऑक्सीजन रेट कितना है, आपका बीपी कितना है, ये सब कुछ आपका नर्सिंग सुपरवाइजर आके चेक करेंगे या फिर आपका घर वालों को ट्रेनिंग देंगे कैसे चेक करना है। इसके लिए जो पैसा क्लेम करते हैं वो पैसा आपको रिफंड होगा, आपको रिएम्बर्समेंट होगा। डाइटिशियन कंसल्टेशन, क्या खाना पीना आपको लेना चाहिए, ये सब कंसल्टेशन का जो चार्जेस आप पे कर रहे हैं होम आइसोलेशन पैकेज के थ्रू, ये भी आपका रिएम्बर्समेंट हो जाएगा।
और चौथा है monitoring and advice on treatment plan by nursing staff, doctor based on condition of patient. जो भी प्रिस्क्राइब करते हैं आपका मेडिसिन, आपका डाइट, आपका और भी जो प्रोसेस जो प्रिस्क्राइब करते हैं आपका डॉक्टर या नर्स के द्वारा, इसके लिए भी आप जो पे कर रहे हैं वो भी रियम्बर्स हो जाएगा। और फिफ्थ है administer injection to patient if advised by treating doctor. Injection लगाने के लिए जो भी पैसा आप पे करते हैं वो भी आपको रियम्बर्समेंट मिल जाएगा। पर ये रियम्बर्समेंट का एक लिमिट है, आपको पर डे वन थाउजेंड रुपीज़ तक मिल सकता है अप टू फोर्टीन डेज। इसमें कुछ एडिशनल सर्विसेज भी और अगर लेते हैं तो अब तब भी आपको रियम्बर्समेंट मिलेगा। वो कौन-कौन सा सर्विसेज है, देखिए तीन तरह का सर्विसेज यहाँ पे बताएगा। नंबर वन है use of oxygen cylinder, oxygen concentrator at home. Oxygen cylinder घर पे रख करके अगर देने का ज़रूरत पड़ जाता है पेशेंट को, तब भी इसका, आ, जो है पैसा आपको रियम्बर्स हो जाएगा। Provision of ambulance to patient if need arises to shift patient to hospital. Patient को hospital ले जाने के लिए अगर आप एम्बुलेंस लेते हैं तो उसका भी पैसा मिलेगा। और तीसरा है blood test, one R T P C R test, one H R C T scan, one C R P, one I L six and one D dimer test. ये सभी COVID केसेस के लिए मैंडेटरी टेस्ट होता है। ये सभी टेस्ट के लिए आपको पैसा मिलेगा। अब देखते हैं कि कंडीशंस क्या है। देखिए कौन कौन से कंडीशंस में आप होम आइसोलेशन पैकेज चार्ज कर सकते हैं। नंबर वन जो कंडीशन है वो है कि अगर आपका R T P C R test positive होता है, यानी कि आप COVID पॉजिटिव है, आपका जो सिम्टम्स है उस बेसिस पे, तो आपको ये होम आइसोलेशन पैकेज ऑथोराइज है। और दूसरा, मान लीजिए कि R T P C R जो टेस्ट है, यानी कि आप COVID नेगेटिव है, पर आपका जो सिम्टम्स है ये COVID-19 का मिलता जुलता है और डॉक्टर ने आपको होम आइसोलेशन प्रिस्क्राइब किया, तो इस सिचुएशन में भी आपको 14 डेज का होम आइसोलेशन के लिए पैसा रियम्बर्समेंट मिलेगा। अब इसको क्लेम कैसे करेंगे? देखिए क्लेम करने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए। नंबर वन डॉक्टर्स प्रेस्क्रिप्शन चाहिए, number two photocopy of ECHS card चाहिए, number three bills of medicine, injection, ambulance service, administration, oxygen less the home isolation package, ये सब कुछ चाहिए। Bills of home isolation package ये चाहिए। डेली मेडिकल केस शीट चाहिए showing vital data like temperature, pulse, BP, SCOT monitoring, SPO2 monitoring data, ये सब कुछ चाहिए। और कंटिजेंट बिल जो आपको ECHS से मिलता है वो तो चाहिए, और कैंसिल चेक या बैंक डिटेल्स चाहिए पेमेंट के लिए। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको अप्लाई करना पड़ेगा। इसी तरह का इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिलने के लिए आप जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर रखें। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।